आज जसी गल करन जा रहे हैं, बीएड एंट्रेंस टेस्ट दे विच जड़ी सब तो पहली चीज है, ग्रैमर जानी के व्याकरन बारे व्याकरन दे विच बहुत सारी चीज़ा आ जान दियाने, जिदे विच सब तो पहला था सिंपल एही पुछा जा सकता है, कि व्याकरन हुंदा की है, ठीक है, वैसे तक सवाल जड़े आन देने, अब्जेक्टिव आन देने, ओप्शन्स हुंदियाने, ठीक ओप्शन दो क्लि विच बहुत सब्ची गई होवे, कि व्याकरन हुंदी की है, देखो व्याकरन, देखो एक सारी कोड़ शब्द हुंदेने, शब्दानों सही तर्तीव नाल लगान दा जड़ा टांग है, उसानों व्याकरन सखान दी है, ठीक है, जे संखेब ते सिद्धे सिद्धे शब्द केहा जावे, ता शुद्ध जा टकसाली बोली लिखन दे नियमा नू व्याकरन केहा जानदा है, किसे बोली दी सही ते सपष्ट रूप विच वर्तों करन ली, उस दे व्याकरन सबंदी नियमा बारे ग्यान होना बहुत जरूरी है, तो एक सदा रंजी गल अपा व्याकरन बारे कर सकते हैं, इस तो बाद व्याकरन दे विच बहुत सारी चीज़ां आ जान दियाने, जी में के नाम, पढ़नाम, विशेशन, किरिया, किरिया विशेशन, कारक, योजक, सबंदक, विस्मक, ते इस तो इलावा होर भी चीज़ां, मतलब कुमाफरा के किसे भी पासे त सकते हैं, सब तो पहला जेड़ा एदे विच नाम दिता गया है, नाम बहुत सौखी जी चीज़ा है, जेदे विच सिंपल एदी जड़ी प्रिवाशा ही है, भी नाम कीनों केहा जान दा है, वैसे दा दुनिया चे कोई भी चीज़ा है, उसनों बलाउन वास्ते हैं, आसी कि को लेजन दे हुनने हैं कई बारी, सो पांची तरह दा नाम हुन दा है, आम नाम, खास नाम, इकठ वाचक नाम, पाव वाचक नाम, वस्तु वाचक नाम, चौत्थी, पंजवी, छेवी, सत्वी, अठ्वी, दस्वी दिया कताबां तक ए सारिया चीज़ां दितियां गया पढ़ नाम बरे, सो किरपा करके तो कोई भी कताब एदिनाल सबंदत मिल जन दिया ता तुसी जरूर पढ़ ले ना, जड़िये व्याकरन नियाकुशक चीज़ाने, ठीक है, हुन कई वरी, मतलब पागत सिंख हो गया, कि यह आम नाम है जा खास नाम है, वैसे ताए बहुत साधी जी गल है, यह साधी जी उदा आरंदे रहे हम है, ठीक है, पर एदना दे साधी जी स्वाल हुन देने, कई वरी जड़े साधे तो गलत हो जान देने, ठीक है जी, सो उस तो बाद आ गया पढ़नाम, पढ़नाम हुन दा है, कोई भी शब्द जेडा नाम दी थांते वर जानता है जी में मेरे बहुत सारे मित्तर हैं पर सुर्जीत सिंग मेरा पक्का मित्तर है सुर्जीत सिंग सवेरे सजरे उठता है सुर्जीत सिंग रोज सहर करन जानता है ता असी वार वार सुर्जीत सिंग सुर्जीत सिंग नहीं वरता दे ठीक है असी सुर्जीत सिंग दी थ जा चार किसम्दा, ठीक है, हुण जिस तरह नाम होंदा है, पांज किसम्दा, पर पढ़नाम जड़ा होंदा है, छे किसम्दा होंदा है, पुर्ख वाचक पढ़नाम, निश्चे वाचक पढ़नाम, निश्चे वाचक पढ़नाम, सबंद वाचक पढ़नाम, प्रशन वाचक प बिश्चे वाचक हुन्द है, ठीक है, आनु तुसी किताबबाने विच्चो विस्थार पूर पढ़ सक देऊ, ठीक है, आगला असी गल करन लग गया, विशेशन बारे, विशेशन जी में के सानु नामी दस दा है, कि विशेशन के हुन्द है, जेड़ा किसे नाम जा पढ़ नाम दी विशेष्टा दसे एदे विच्चो भी सिदा सिदा सवाल कई वर इतना आजन्द है कि किन्ने परकारदा हुंदा है ठीक है ए पांच परकारदा हुंदा है गोन वाचक विशेशन संख्या वाचक विशेशन परिमान वाचक विशेशन निश्चे वाचक विशेशन प काम दे होन बारे सानु दास दिया, जी मैं अगर इजी चैसी वर्ब कहने हुने है सनू, ठीक है, वर्ब यही हुन दिया ना के कोई काम, he is going, ठीक है, जीडा जी ओ गो है, जाना, जाना मतलब कोई किर्या दा होना, ठीक है, ते ऐसे तरह खेटना, कुछ करना, कुछ भी पर किर करनी, ता ओहो किर्या खवान दिया, ठीक है, दो परकार दी हुन दिया, अकर्मक किर्या, सकर्मक किर्या, कई वर्ब सितस-दस वाले ही आ जाना, के वंड दस दो भी कितना हुन दिया, की की तरह दी, किस तरह दी हुन दिया, ठीक है, सो एक वक्री तरह दी भी वंड हुन दि इनु इदा स्वाल अकर्मक ते सकर्मक किर्या चोई आनता हुनदा है, ठीक है जी? उस तो बाद है किर्या विशेशन, किर्या विशेशन अठ परकारदा हुनदा है, जिमें आप दस्या ना कि नाम पंज परकारदा, पन नाम छे परकारदा, इसे तरह किर्या विशेशन चो भ वी आजनता है, वी किन्ने परकारदा होंदा है, ये बहुत वारी रिपीट होया होया है, ताम है तो अनुदास रहे हैं, ठीक है, आठ परकारदा होंदा है जी, जड़ा किर्या विशेशन है, काल वाचक किर्या विशेशन, स्थान वाचक किर्या विशेशन, परकार वाचक कि किर्या विशेशन, परिमान वाचक किर्या विशेशन, संख्या वाचक किर्या विशेशन, निर्ना वाचक किर्या विशेशन, निश्चे वाचक किर्या विशेशन, सो किर्या विशेशन चो एदानिया चीज़ां आ सक दियाने, यह उदी वंड किती होई है, इस तो इलावा का योजक सबंदक विस्मिक इदे विच्छों भी सवाल पाए जा सकतेने हुन जड़ा विस्मिक है विस्मिक बड़ी सौखीजी चीज़ है बतब कदे भी असी बहुत ही ज़ादा खुशी गमी जा हैरानी दे पावानू परगड करने जड़े शब्दां दी वर्तों कर देया वा पावा बले बले यासी एकदम डार जीए तावी मतलब एकदम जड़े साड़े पावानू पर गट करे ठीक है हुन ए एदिमील अगला के किसमाने ए दास किसमाता हुनता है संबोधनी विस्मिक ठीक है संबोधनी जदो आसी किसेनों संबोधन करना है ओए कुड़े काका पाई नी कुड़िये एदनादे शब्द जड़े ने ए संबोधनी विस्मिक अखवान देने सूचना वाचक मतलब जीदे नाल किसेनों खबरदार कितना गया होगे ठैर वेखीं खुश्यार खबरदार बचीं एदनादे जड़े शब्द ने एह है किने सूचना वाचक वि विशेशन परसंसा वाचक विस्मिक जड़े परसंसा वाचक है किसे दी परसंसा करन वास्ते वरते जान दे हैं वावा बल्ले वाव ए परसंसा वाचक विस्मिक ने जड़े किसे दी परसंसा वास्ते वरते जान देने शोक वाचक विस्मिक एदे विचे जिवे असी किसे द अफसोस, शोक, एदना दे जड़े शब्द ने शोक वाचक विस्मिक हुन देने, उस तो बाद है सतिकार वाचक विस्मिक, जिमें असी जी आयानू कहता, ठी कहता, नपा कहता, कीडी का नराइन कहता, भी एदना दे शब्द जड़े असी, मतलब कोई साठे कार आया, उन्हों असी सतिकार देना है, उदे वाचक विस्मिक, अधे विच्ज, जिमें कैसे नू МУ कहता दुर फित्टे मू, लख लानत, दफा हू, एदना दे जड़े शब्द ने, फिटकार वाचक विस्मिक अकवान देहान, असीस वाचक विस्मिक, जदों असी कैसे नू असीस दन देहा जिउंदार है, तत्तिवा ना लगे, वड़ियां उम्रा, बुढ्ड सुहागण, एदनादे जड़े शब्द ने, असीस वाचक विस्मिक अखवान देने, इच्छा वाचक, हाईवे रबा, दाता, तिरा शुकर है, मतलब जी दे विच्छे असी मांदी इच्छा परगट कर ठीक है, इच्छा वाचक विस्मिक अखवान देने, हैरानी वाचक विस्मिक, एदे विच्छे मतलब असी हरान हुन्या, ठीक है, वाह, हैं, हला, एदनादे जड़े शब्द ने, हैरानी वाचक विस्मिक अखवान देने, ते सलाहुता विस्मिक, सलाहुता वाचक विस्मि आदू ठीक है यह मैं सारियां चीज़ना जडियां ने संखेपच दसियां ने विस्थार दे विच तुसी कताबा जो ग्यान जरूर ले सकते हूं क्योंकि यह बारिक्यां पढ़नियां बहुत जरूरी ने ठीक है जी मतलब जीस तरह हो न कोई एक चीज़ आसी मालो आसी पढ़नाम करन जा रहे हैं ते पढ़नाम दे विच निज़ वाचक तो एदना दा कोई सवाल आजन दा है कि निज़ वाचक नारी सबंदत है निश्चे वाचक नारी सबंदत है और निश्चे वाचक नारी सबंदत है और निश्चे वाचक नार सबंदत कहता है ता साननू पर बोली नाड़ स्वाल एदनाद आद जेड़ा किसे ना किसे टांग नाड़ बोली दी पर भाशा नाल जुड़ा होया हुँदा कि बोली हुदी की है बोली हुन दिया मूँ वीचो निकलन वारियां ओ सार्थक आवाजां जिना राही असी अपने मांदे पावानों दुज्जियां दे सामने परगट कर देया उन्हों असी बोली कहने है ठीक है तो एदना दिया गल्ला सानों सपष्ट पता होनिया चाहिए दिया इस तो बाद है शब्द शब्द जड़ा है शब्द जाता हुन देने सार्थक शब्द जा हुन दे निरार्थक शब्द सार्थक ओ हुन देने जिना दा मतलब कोई ना कोई अर्थ जरूर हुन दा है ठीक है मतलब एमें नहीं हुंदा कि ओहो बेट वेजे कोई शब्द हुंदेने जिदा कोई मतलब भी नहीं है गा जिमें पानी हो गया, चा हो गया, कोई कम हो गया, सोटी होगी, दुद्ध हो गया, कोई कमरा हो गया, पक्खा हो गया ये सारे शब्दां दा कुछ ना कुछ मतलब है सो इन्हों असी बोल देया सार्थक शब्द, निरार्थक शब्द ओ हुंदेने, जी में असी किसे नो कैदने है न, रोटी रटी खालो चाचू पीलो, ठीक है सोटी साटी, ये जड़े मतलब, जीदा कोई अर्थ नी हैगा, ठीक है चू हो गया जीदा कोई मतलब नी हैगा विचादा मतलब था है पर चूदा कोई मतलब नी है, सो इन्हों दे जड़े शब्द हुंदेने, ओहो निरार्थक शब्द हुंदेने ठीक है, यह आयगा शब्दा बारे, हून असी गल कर tutaj लगया वरन बारे, वरन बहुत महत्वपूर्ण गाल है गी है कि वरन जड़ा है, मुझो निकलन वालियां वक्रियां वक्रियां आवाजा नो लिखती रूप दें लई, जिना चिन्ना दी वर्तों किती जानती है, उना न मोटए तो ओरते चार किसमा दा हुनदे है, एक हुनदे स्वर, एक हुनदे व्यंजन, एक हुनदे अनुनासिक, एक हुनदे दुत, चारे बारे अपन संखेप चिकल कर देया, स्वर जड़े हुनदे ने जी में अंग्रेजी दे विच ए, ई, आ, उ, यू बारे किया जानदा ह एमी पंजाबी दे विच उड़ा एड़ा ते इड़ी इस वर हुंदे ने ठीक है उड़ा एड़ा इड़ी तो इलावा जिनने भी होर वरन हुंदे ने जिमे के ससे तो लेके राडे तक इस सारे व्यंजनी हुंदे ने ठीक है जी उस तो बाद है अनुनासिक अनुनासिक अख ये तो निया जड़ियाने साड़े नाकचो निकल दियाने, ठीक है जी, लास्ट है दुत, दुत अखर केड़े हुंदेने, जेड़े व्यंजना दे पैराच लगाए जानतेने, सिरफ तिननी दुत अखर हुंदेने, हाहा, रारा, ते वावा, जिमें पड लिखने, पपा, डा पैर्च हाहा, स्वर लिखने, सस्य दे पैर्च वावा, रारा, प्रमान लिखने, पप्पे दे पैर्च रारा, मम्मेनुकन्ना, नाना, प्रमान, ठीक है जी, सो ए सिगा वर्ण बारे, हुन जेड़े लिंग है, पुलिंग ते इस्त्री लिंग, ए बढ़ियां छोटे दो किसम दे है हुंदेने, ता उनानू असी बहुत चंगे तरिक के नाल पढ़ने, सारे पहला पुलिंग पढ़ने ते उनानू जे इस्त्री लिंग दे विच बदलने, ता किड़े किड़े शब्द जड़ेने, ओ आंदेने, उनू विस्थार्च करने असी, बस तानवाद ह पर वेश परिख्या, दे विच जड़ा, व्याकरन वाड़ा पोर्शन है, उनू चंगी तरह त्यार करके पेपरच बैठो, तानवाद